आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें जुबिलेंट फूड के बारे में और सितंबर 14 को इंट्राडे में क्या ट्रेड कर सकते हैं। इसमें क्या आप लॉन्ग जा सकते हैं, अगर जा सकते हैं तो क्या स्टॉप लॉस रहेगा और क्या टारगेट रहेगा, पूरा विश्लेषण करेंगे इस वीडियो में टेक्निकल एनालिसिस के साथ में और आपको बताएंगे। This video is for education purpose only. आप अपनी रिसर्च खुद कीजिएगा, फिर अपना डिसीजन लीजिएगा। अभी भी ये ओवरऑल पॉजिटिव टेक्निकल डायरेक्शन में है और टेक्निकल सेटअप भी बहुत पॉजिटिव है। इसका बताते हैं कैसे। आइए चलकर देखें सबसे पहले इसका चार्ट को। तो अगर हम सबसे पहले इसका चार्ट देखें तो देखिए, हम आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं। आरएसआई के साथ में आपको चार्ट बना के दिखा रहे हैं। तो देखिए आरएसआई का जो लेवल है वो आरएसआई का लेवल पॉजिटिव डायरेक्शन दिखाने की कोशिश कर रहा है यहाँ से। ये देखिए आरएसआई ने करीब 71 का लेवल पे है अभी और ऊपर जा, यहाँ से 3 दिनों से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, जो कि एक हेल्दी साइन होता है स्टॉक के लिए। ऊपर ये 80-85 तक जा सकता है अगर कोई पॉजिटिव न्यूज रहती है स्टॉक में। तो अभी के लिए अच्छा डायरेक्शन बना हुआ है, अच्छा सेटअप है, ऊपर जाते हुए स्टॉक में कंटिन्यूअसली ऊपर जाने की कोशिश करेगा, ताकि आपको सेटअप आरएसआई के रेफरेंस में पॉजिटिव दिखाई दे रहा है यहाँ से क्लियर। अब अगर हम इसका इंट्राडे का हिसाब से भी देखे जाए तो देखिए कल जो इसने कार्रवाई की तो बहुत अच्छी की थी, ऊपर के लेवल से थोड़ी सी सेलिंग आई थी, पर आपको समझना पड़ेगा कि कहां पे ये हुआ है, कैसे हुआ है। तो हम समझाते हैं। देखिए पहली 15 मिनट में एक बहुत शानदार लंबी कैंडल बनी, उसका फॉलोअप मिला, उसका भी फॉलोअप मिला, तो पहली एक घंटे में काफी बड़ी ग्रीन कैंडल बन गई है इसकी। और उसके बाद में थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आया है, जो कि 50% का रिट्रेसमेंट आना बहुत ही अच्छी और हेल्दी साइन होता है। यहां से ये टेक्निकल सेटअप पूरा पॉजिटिव लग रहा है कल का। आगे आने वाले टाइम में जुबिलेंट फूड पूरा पॉजिटिव डायरेक्शन में ऊपर रहने की कोशिश करेगा मंडे के दिन के लिए। तो ये एक अच्छा साइन है। अब अगर इसको यहाँ पर हम कुछ और पैरामीटर पर देखें तो इसका एक इंट्राडे की बजाय डेली चार्ट को देखेंगे तो हम फिर लेवल बताएंगे इसके आपके साथ में कि आपको कहाँ क्या लेवल आपको ध्यान रखना है। देखिए इसने जो बाउंस बैक दिखाया था यहाँ से, तो ये जो पहले इसका रेजिस्टेंस था 2308 का, अब वो अच्छा सपोर्ट की तरह से काम करेगा इसका। ये बात आप ध्यान रखिएगा, जब हम लेवल बताएंगे तो ये बहुत यूजफुल रहेगी आपके लिए। अब अगर बैंक निफ्टी और निफ्टी की बात करें तो कल बहुत ढीला कारोबार रहा निफ्टी में, मुश्किल से 50 पॉइंट के दायरे में सारा दिन कारोबार हुआ। ऐसे में निफ्टी और बैंक निफ्टी में इंट्राडे ट्रेड में मजा नहीं आता है करने के लिए, ना तो बुल्स को पैसा मिलता है ना बियर्स को पैसा मिलता है। तो ऐसे ऐसे मार्केट का कोई अच्छा इंडिकेशन नहीं होता है ज्यादा। अब अगर दूसरा इंडिकेटर देखें तो पहले 15 मिनट के चार्ट पर देखते हैं तो देखिए इंट्राडे के बेसिस पर सुपर ट्रेंड बहुत अच्छा इंडिकेटर है, इसने कंटिन्यूअसली उसको बाय सिग्नल दिया हुआ था कल सुबह से ही। अब अगर यही चीज हम लॉन्ग टर्म पे देखें तो आपको तब क्लियर होगा ये दोनों चीज मिलनी चाहिए, तब जाके आपको ट्रेडिंग करना है। तो शॉर्ट टर्म में अप है और लॉन्ग टर्म में तो वाह वाह क्या कहना ही कहना, 45 डिग्री का एंगल बना के ऊपर चढ़ता जा रहा है टाइटन, आगे चलेगा और तेजी से बढ़ेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है, इसको आगे चलना ही होगा आगे। अब अगर हमारे पास एक और इंडिकेटर होता है जिसको हम कहते हैं हाई लो बैंड। अब हाई लो बैंड का क्या होता है, जब तक स्टॉक का बैंड का डायरेक्शन ऊपर है जो कि स्टॉक का है वेरी गुड, और जब तक इसका सेक्शन का ज्यादातर हिस्सा या तो अपर बैंड में या उससे बाहर रहता है तो डायरेक्शन पॉजिटिव टेक्निकल सेटअप होता है। आप उसको शॉर्ट मत कीजिएगा, इसको लॉन्ग ही रहने दीजिएगा अभी स्टॉक को। तो ये इसको कहते हैं हम ओवरऑल पॉजिटिव टेक्निकल सेटअप का मतलब। अब अगर please consult your financial advisor before investing and trading, there could be a possibility of error in our video as well as the levels found out by our research team, so we have right to stand corrected.
आपको मंडे के दिन इसको 2325 पे बाय करना है और 2295 पे इसका स्टॉप लॉस रहेगा। आपको ध्यान, हमने पहले वीडियो में बताया था 2000 जो सपोर्ट बनेगा, अब देखिए उसकी वजह से ही ध्यान रखिए कैसे बता रहे हैं लेवल, ताकि आप भी आगे सीख सके इसको। दोस्तों इस चैनल का ऑब्जेक्टिव सीखना है, सबसे इंपॉर्टेंट काम सीखना है। आप सीख जाएंगे तो फिर आप खुद से भी ये सब कर सकते हैं। और सीखने की बात से याद आया, हमने अपने चैनल पर एक एजुकेशनल वीडियो का प्लेलिस्ट बनाया हुआ है जिसको आप अपने टाइम से देख सकते हैं। एक रिक्वेस्ट जरूर करेंगे, अगर आप डे ट्रेडिंग करते हैं या पोजिशनल ट्रेड भी करते हैं तो ये वीडियो जरूर देखिएगा, top 7 days trading mistake to avoid by beginners. इससे आपको एटलीस्ट अगर एक ट्रेडिंग मिस्टेक भी करने को मिल गई इंट्राडे में तो आपकी एफिशिएंसी बहुत बढ़ जाएगी आपके ट्रेडिंग के रेफरेंस में। दोस्तों हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की इंट्राडे पेड सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं, चार्जेस लिखे हैं, आप मेल ड्रॉप कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड है तो। अब इसका टारगेट क्या रहेगा मंडे के लिए? 2415 का टारगेट हम बता रहे हैं मंडे के लिए। इसको आप अपना होल्ड करके रखें लॉन्ग टर्म मिले, और 2415 का टारगेट आपको शायद मंडे को मिल जाना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक बटन दबाइएगा और अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आप सीख रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।